तो मेरे महान भारत के लोगों, क्या हाल है? ऊँट गाड़ी पे, बैलगाड़ियों के ऊपर बैलेट बॉक्स रख के बाड़मेर की एक ढाणी में वोट करवाने, पंद्रह दिन में बैलेट बॉक्स जो है वो आ रहे आ रहे धीरे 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 उस ऊँट गाड़ी में छकड़े में पहुँचता था। नहीं है। तो सबसे पहली आलोचना है कि ये डायरेक्टली इलेक्टेड नहीं थी, तो डायरेक्टली, डायरेक्ट इलेक्शन संभव नहीं था उस समय। उस समय डायरेक्ट इलेक्शन करवाना संभव नहीं था, क्योंकि एक तो इंडियन पब्लिक समझती नहीं थी वोटिंग क्या होती है, वोट देने में पब्लिक समझ ही नहीं रही थी। नेशनल मूवमेंट अपने चरम पे चल रहा था, नेशनल मूवमेंट राष्ट्रीय आंदोलन अपने चरम पर चल रहा था। National movement was at its peak, there was a political instability everywhere in the country. देश में सब जगह राजनीतिक अस्थिरता फैली हुई थी, सांप्रदायिक दंगे हो रहे थे, देश दंगों की आग में झुलस रहा था और जितना ज्यादा समय था नहीं कि डायरेक्ट चुनाव करवाया जाए। सरकार के पास न तो पर्याप्त मैन पावर था, न दूसरे रिसोर्सेज थे कि चुनाव करवाया जाए। अभी तो क्या मास्टरों की फौज है पूरी, जो चुनाव कराने हो तो कहीं पे भी कराने हो तो कौन करवा देते हैं? मास्टर जो है वो करवा देते हैं। उस समय न कहाँ थे, गाँवों में न तो स्कूल थी, न मास्टर थे, न सरकारी कर्मचारी थे, न यातायात के इतने साधन थे कि भाई वो वोटिंग करवाई जाए। तो न तो पर्याप्त संसाधन थे, न इतने कर्मचारी थे, मशीनरी थी कि चुनाव संपादित करवाए जाए। प्लस भारतीय जनता के अंदर कोई जागरूकता भी नहीं थी कि उनसे पूछें कि साहब वोट देना है, वोट क्या होता है भाई, हमने तो अभी तक दिया ही नहीं है। और उसमें भी पहले जो वोट करवाए गए थे उन्नीस सौ बावन में, कब करवाए गए थे? तो इसलिए चुनाव आयोग वाला जो आर्टिकल था तीन सौ चौबीस वो पहले ही लागू कर दिया कि इसके लिए अभी भारतीय जनता को तैयार करना पड़ेगा। वोटिंग कराने बहुत मुश्किल काम थे। सबसे पहला मुश्किल जो काम था वो तो वोटर लिस्ट तैयार करना। वोटर लिस्ट में अब गाँव में महिलाओं का नाम तो कोई जानता ही नहीं था, फलाने की बाई, फलाने की माँ, फलाने की बुआ, ठीक है। तो इस तरह से जो है वो लुगाई लुगाई ऐसे ही नाम तो। और पहली वोटर लिस्ट अब पूछो किसको, गाँव में किसी को भी पता ही नहीं होता लेडीज के नाम। अब दूसरों को पता होता नहीं था, आदमी को पूछो तो वो कहते हैं <laughs> वो थोड़ा ये शर्माता, <laughs> वो जमीन कुरेदने लगता था, मन कहाँ ठा। <laughs> तो इसलिए टेंशन और थी। ऐसा नहीं था कि केवल महिलाएं जो है वो हस्बैंड का नाम नहीं लेती थी, हस्बैंड भी महिलाओं के नाम नहीं बोलता था, वो भी शर्म के मारे नहीं बोलता था। तो इसलिए पहली वोटर लिस्ट जो तैयारी ऐसी की थी, ये फलाना फलाने की लुगाई, ये फलाना ये फलाने की लुगाई, इस तरह से वोटर लिस्ट तैयार करो। दूसरा, वोट करवाना, अब तो गाड़ियां हैं सरकार के पास खूब है साधन, और नहीं भी है तो पुलिस वाले यहाँ खड़े रहते हैं, और चुनावों के आसपास तो ले इधर आजा, टैक्सी नंबर इधर आजा, ये तेरी ड्यूटी लग गई चुनाव में, इतने तारीख को गाड़ी लेके आ जाना, नहीं तो तेरी जो है ये लाइसेंस वगैरह ये जब्त हो जाएगा। तो अभी है, पहले कुछ नहीं थे। ऊंट गाड़ी पे, बैल गाड़ियों के ऊपर बैलेट बॉक्स रख के बाड़मेर की एक ढाणी में वोट करवाने, पंद्रह दिन में बैलेट बॉक्स जो है वो आ रहे आ रहे धीरे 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 उस ऊंट गाड़ी में छकड़े में पहुंचता था। और बीच में कोई सिक्योरिटी, कोई थाने नहीं थे, कोई पुलिस नहीं थी उस समय इतनी, को क्या सिक्योरिटी थी, कुछ भी नहीं। फिर भी लोग कितने भले थे कि उस समय बूथ कैप्चरिंग की घटनाएं नहीं हुई थी। और आज अगर इस तरह से बैलेट बॉक्स जा रहा हो तो, तो, तो मेरे महान भारत के लोगों क्या हाल है, बड़े महान बड़े <laughs> ठीक है। तो, तो वो इस तरह उन परिस्थितियों में जो चुनाव करवाने, डायरेक्ट चुनाव जो है वो संभव नहीं तो। और इधर अपने को जल्दी पड़ी थी, जल्दी आजादी करो, जल्दी आजादी दो, जल्दी आजादी दो, जैसे भी हो हमें फटाफट आजादी चाहिए थी, तो इस वजह से। और दूसरी इसी में था कि रियासतों के जो प्रतिनिधि थे वो तो इनडायरेक्टली भी इलेक्ट नहीं थे, उनको तो नॉमिनेट किया गया था। क्या किया था राजा ने अपनी मर्जी से, मेरा वचन ही मेरा शासन है, मैं जो लिस्ट भेज दी चार आदमी यही संविधान सभा के सदस्य होंगे। तो रियासतों के अंदर जनप्रति, राज्यों के अंदर तो जनप्रतिनिधि संस्थाएं थी, एमएलए थे, रियासतों के अंदर जनप्रतिनिधि संस्थाएं, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशंस जो है वो नहीं थे, तो इसलिए इनडायरेक्ट चुनाव कराना संभव नहीं था। और डायरेक्ट चुनाव तो जब ब्रिटिश इंडिया में ही संभव नहीं था तो रियासतों में तो और ही संभव होने की कोई गुंजाइश नहीं है। प्लस रियासतों को तो राजी रखना था जैसे तैसे करके वो भारत का हिस्सा उनको बनाया जा सके, इसलिए राजाओं को थोड़ा राजी करो कि भाई देखो संविधान सभा में आप जिसका भी नाम भेजोगे हम उनको जो है नियुक्त कर देंगे संविधान सभा में। तो इस वजह से जो है डायरेक्ट इलेक्शन। राष्ट्रीय आंदोलन, प्रत्यक्ष चुनाव संभव नहीं था, बहुत मुश्किल था, क्योंकि राष्ट्रीय आंदोलन अपने पीक पे था, चरण पे था, राजनीतिक अस्थिरता थी, देश में सांप्रदायिक दंगे हो रहे थे, सरकार के पास पर्याप्त मैन पावर और मशीनरी नहीं थी, संसाधन नहीं थे, और समय का भी अभाव था, और जनता में ज्यादा राजनीतिक जागरूकता थी नहीं, इसलिए डायरेक्ट इलेक्शन संभव नहीं हो सके। ठीक है, तो चलो लिख लो, देखें।